जय Hind friends, welcome back to my channel. तो आज का वीडियो लेके आऊँ मैं A C C one two eight वाले कैंडिडेट्स के लिए। अभी recently A C C one two seven की एस एस बी कंप्लीट हुई है और अब की बार जैसा कि रिकमेंडेशन रेट है काफ़ी ज़्यादा है। पहली बार ऐसा हुआ है कि 150 प्लस कैंडिडेट्स रिकमेंड हुए हैं ए सी सी के एग्जामिनेशन में। तो जो A C C one twenty eight देने जा रहे हैं उनकी जो एस एस बी की डेट है वो अमूमन कब तक हो सकती है? तो आपकी एस एस बी की डेट अक्टूबर तक आने के चांसेस हैं। जैसे ही आपके एस एस बी के डेट्स आ जाएंगे आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे या फिर हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पे आपको जो भी अपडेट्स हैं, जो भी डिटेल्स हैं वो आपको वहाँ पे मिल जाएंगी। तो वहाँ पे आपको जो भी अपडेट्स हैं वो मिल जाएंगे। जिनको भी हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना है वो मेरे को डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। ये है मेरा यहाँ पे व्हाट्सएप नंबर। बिकॉज़ मैं लिंक अभी आप लोग शायद इसलिए शेयर नहीं करूँगा क्योंकि बहुत सारे ऐसे अकाउंट्स हैं जो कि अपने बिज़नेस पर्पस के लिए फ़ॉरेन के नंबर्स यूज़ करते हैं और वो उस ग्रुप में ऐड होते हैं, अपने जो भी कंटेंट्स हैं वो वहाँ पे छोड़ के चले जाते हैं। सो, आप लोगों की सेफ्टी के लिए, अपनी सेफ्टी के लिए यहाँ पे आप हमारे डायरेक्ट व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। Will provide you the link and link से आप हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। एंड चलिए फिर आपको मैं कुछ टिप्स बता देता हूँ यहाँ पे एसएसबी के लिए कि अभी आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। जैसा कि आप लोगों को पता है कि अभी जून का महीना चल रहा है, इसके बाद जुलाई, अगस्त, सितंबर एंड अक्टूबर। तो मैं यहाँ पे इस महीने को छोड़ दे रहा हूँ। यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो आज महीने की तेरहवीं तारीख है, तो अभी भी अगर मैं कंसिडर करूँ तो आपके पास टोटल फोर मंथ्स का टाइम है। तो इन फोर मंथ्स में आप क्या करो कि आपकी पर्सनैलिटी इंप्रूव हो सके, आपको किन किन चीज़ों पे ज़्यादा फोकस करना है। तो देखिए आपके जो चार महीने हैं इसमें आपको सबसे पहले अपने कम्युनिकेशन स्किल के ऊपर काम करना पड़ेगा। अगर आपका कम्युनिकेशन स्किल अच्छा है तो आपको वहाँ भी फ़ायदे मिलेंगे। फ़ायदे एज इन आपको सिर्फ इंग्लिश बोलने की कम्युनिकेशन स्किल को बिल्डअप नहीं करना है, आपको जो पावर ऑफ एक्सप्रेशंस है वो चाहिए, आपको अच्छे वोकैब्स चाहिए और अपनी ग्रामर की स्किल अच्छी चाहिए, जिससे कि आप अपनी चीज़ों को एक्सप्रेस कर सके, आप वहाँ बता सके कि आप क्या चाहते हो, बोलना ही क्या चाहते हो। तो वो बहुत बड़ी चीज़ है अपने एसएसबी के लिए। नेक्स्ट चीज़ है जो जिस पे आपको फोकस करना है वो है आपके नॉलेज के ऊपर। अगर आपके पास एडिक्वेट नॉलेज होगी तो ही आप किसी चीज़ के ऊपर लेक्चर दे पाएंगे, आप कन्वर्सेशन अपना कंटिन्यू कर पाएंगे। तो नॉलेज भी आपको चाहिए। इसके बाद जो मेन चीज़ अब आपके निकल के आती है वो आपके सिचुएशन को समझना और हैंडल करना। सिचुएशन को हैंडल करने वाली बात आपकी किससे रिलेटेड है? हैंडल करने वाली बात आपकी रिलेटेड है इंटरव्यू से। एंड द फोर्थ थिंग जो आपको करनी पड़ेगी वो अपने साइकोलॉजी के लिए TAT, VAT, S R T and S D. But इससे सबसे पहला पार्ट है आपकी P P and D T.
तो ये पोर्शन आपको पहले स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा और ये बगैर प्रैक्टिस की चीज़ें नहीं होती हैं। तो I will just recommend you कि आप नेट पे सर्च करें, कोशिश करें क्लासेस लेने की, because वहाँ पे आपको माहौल मिलेगा, आपको चीज़ें मिलेंगी, तो आप चीज़ों को ईजिली कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप चाहते हो ऑनलाइन कोर्स का फ़ायदा लेना तो हमारे पास भी आप कांटेक्ट कर सकते हो। हम यहाँ पे ऑनलाइन क्लासेस प्रोवाइड करते हैं जिसके अंदर हम आपके इंटरव्यू टेक्निक्स के ऊपर फोकस करते हैं, आपकी ये साइक वाला पार्ट हम कवर करते हैं एंड आपके लिए जो भी आपको हर्डल्स आते हैं आपके ग्राउंड टास्क में वो आपको हम प्रोवाइड करते हैं। नेक्स्ट चीज़ है जिस पे आपको थोड़ा सा और मेहनत करना पड़ेगा वो है आपकी O I R. O I R test के ऊपर फोकस करिए। ये कुछ बहुत ज़्यादा मुश्किल टेस्ट नहीं है, बट थोड़ा टाइम कम रहता है, यहाँ पे टाइम की वैल्यू थोड़ी ज़्यादा हो जाती है, तो इस टाइम को देखते हुए आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी जिसमें आप कम से कम टाइम में अच्छा से अच्छा रिस्पॉन्स दे पाएँ। So this is all about like basic चीज़ जो आपको करनी पड़ेगी अभी। तो जो आपके पास पहला महीना अभी बचता है, मैं उसके ऊपर दोबारा से जाता हूँ। जून के महीने में आपको क्या करना है? जून के महीने में आपको सबसे ज़्यादा फोकस करना है अपने ओ आर के ऊपर, because अगर एक बार आपने ओ I R अपनी थोड़ी सी ठीक कर ली तो आपको पूरा हेल्प मिलते रहे। मतलब जून में सबसे ज़्यादा फोकस करना है अपने ओ I R के ऊपर एंड अपने नॉलेज के ऊपर काम करना है आपने, साथ ही साथ कम्युनिकेशन स्किल। अब कम्युनिकेशन स्किल्स कैसे बढ़ेंगी? ज़्यादा से ज़्यादा बुक्स पढ़ो। देखो मैक्सिमम लोग जो भी हैं यहाँ पे इंडियन आर्मी में, मैक्सिमम लोगों की जो बैकग्राउंड है, स्टडी बैकग्राउंड के बारे में बात करूँगा मैं, तो uh, उसमें दिक्कत ये है कि आप लोग मैक्सिमम हिंदी मीडियम से पढ़े होते हो या फिर हिंदी वाला ही माहौल होता है आपके पास, तो जो वोकेबलरीज़ हैं, वोकैब्स बहुत कम होती हैं आपके पास, तो वोकैब्स के ऊपर थोड़ा सा फोकस करना आपने। तो वो कैसी होंगी? बुक्स पढ़ने से होंगी। मैं आपको कोई भी फॉरेन राइटर सजेस्ट नहीं करूँगा, आप बेसिकली किसी भी इंडियन राइटर की बुक उठाओ और उनको पढ़ो। वहाँ पे जो वर्ड्स के इस्तेमाल होते हैं बहुत ही ज़्यादा सिनोनिम्स टाइप के वर्ड्स नहीं होते। मतलब मैक्सिमम क्या होती है कि जब भी आप किसी फॉरेन राइटर्स के बुक्स उठाते हो, लिखते वो क्या है, सिनोनिम्स का ज़्यादा यूज़ करते हैं। जैसे अगर आप धोने को वॉश कहोगे तो वो वहाँ पे रिंस का इस्तेमाल कर लेंगे। तो ये सारी जो चीज़ें होती हैं वो थोड़ी सी हर्डल पैदा करती हैं आपको। तो आप अगर बेसिक भी चीज़ें आपको पता है तो आपकी कम्युनिकेशन स्किल, कम्युनिकेशन पावर अपने आप इंप्रूव हो जाती है। तो आप नॉर्मल इंडियन राइटर्स के बुक उठाएँ एंड आप उसको यूज़ कर सकते हैं अपने वोकैब्स को स्ट्रॉन्ग करने के लिए। जितना पढ़ सकते हो उतना पढ़ो। डेली का कोशिश करो चार से बीस पेज के बीच में पढ़ने का। मिनिमम चार पेज है, मैक्सिमम बीस पेज तक आप पढ़ सकते हैं। आ, कोई कहीं होगा काम कर रहा, कोई कहीं होगा, बट भाई टाइम तो आपको देना पड़ेगा। और ओ आर टेस्ट की प्रैक्टिस करें। एस एस बी क्रैक की बुक आती है, वहाँ से ओ आर टेस्ट आप ले सकते हैं। जो भी आपकी सिलेबस है वो मिल जाएगी आपको वहाँ पे। एंड उसके बाद उसके अंदर प्रैक्टिस सेट भी होंगे और आपको और प्रैक्टिस सेट चाहिए तो हमारे टेलीग्राम पे हमने ऑलरेडी अपलोड कर रखा है। टेलीग्राम का भी लिंक हम व्हाट्सएप पे आपको प्रोवाइड कर देंगे।
नेक्स्ट रही चीज़, पहले महीने में आप ये करिए एंड उसके बाद आप जहाँ भी क्लासेस कर रहे हैं, जिनको भी क्लासेस करनी है, वो जल्द से जल्द क्लासेस कर लो, क्योंकि एक बार आप क्लासेस कर लोगे तो आपके व्यूज़, आपके थॉट प्रोसेस क्लियर होंगे, फिर आप खुद से भी प्रैक्टिस कर सकते हो। और मेरा रिकमेंडेशन कभी भी नहीं होगा कि आप एसएसबी से पंद्रह दिन पहले क्लास के लिए जाओ या तीस दिन पहले क्लास के लिए जाओ, मिनिमम आप सिक्सटी डेज़ पहले क्लास कर लो, सिक्सटी डेज़ पहले क्लास कर लो, क्योंकि अगर आपने क्लास कर ली तो आपको चीज़ें क्लियर हो जाती हैं, आपके पास आपका वक्त होता है सेल्फ असेसमेंट का, सेल्फ प्रिपरेशन का, सेल्फ मोटिवेट होने का। आपको अपना जगह दिखता है कि आप कहाँ स्टैंड कर रहे हो, आपकी ग्राफ कहाँ पे जाके स्टैंड कर रही है। तो आपको अगर टॉप पे पहुँचना है तो आप कर सकते हो। और जिस भी कैंडिडेट के अंदर सेल्फ असेसमेंट नहीं होगा उसका एसएसबी क्लियर होना थोड़ी सी भारी बात हो जाती है। तो अपने आप को टाइम दो, अपनी चीज़ों को आप सीखो। इसमें अगर आपको कोई हेल्प चाहिए, कोई भी डाउट हो तो आप इस नंबर पर फ्रिक्वेंटली कॉल कर सकते हो, व्हाट्सअप कर सकते हो, आपको पक्का रिस्पांस दिया जाएगा। नंबर है nine zero three eight two one nine one double zero. आज ही सेव कर लें आप Horizon के नाम से, तो आपको जो भी हेल्प चाहिए होगी यहाँ पे हम प्रोवाइड कर देंगे आपको। और मैं ज़्यादा ज़्यादा न्यूज़ के बारे में नहीं बोलूँगा आप लोग कि न्यूज़ आप ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ो, आप नॉर्मल न्यूज़ को लूप में रखो। बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशंस हैं जहाँ पे आपको डेली के न्यूज़ आपको मिलते रहेंगे और जो इंटरनेशनल टॉपिक्स वगैरह चल रही हैं वो भी आपको पता चलती रहेंगी। तो एक न्यूज़ चैनल है वियॉन नाम का, वो आप इंस्टॉल कर सकते हैं अपने फ़ोन पे। And WION is like quite good, आपको डेली की नोटिफिकेशंस मिलते हैं वहाँ पे। तो डेली भी आप एक एक चीज़ को देखें जिसमें आपको इंटरेस्ट आएगा वो चीज़ आप पढ़ सकते हैं। That is a genuine news channel, I can recommend you. So उस पर थोड़ा सा फोकस करें और चीज़ों को स्मूथली लेके जाओ आगे, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से हो जाएंगी। और कोई भी समस्या आती है तो उसके लिए यहाँ पे समाधान का निवारण है। जो क्लासेस हम रन करते हैं वो क्लासेस आपके दो मोड में हम क्लास रन करते हैं। एक क्लास का मोड है कि आपको बस पंद्रह दिन के लिए हम क्लास प्रोवाइड करेंगे, फिफ्टीन डेज़, जो कि मैं कहूँगा रिकमेंडेड है। फिफ्टीन डेज़ आप क्लास लीजिए, अगर आपको लगता है कि आगे भी आपको प्रैक्टिस मोड में एक्टिव रहना है तो आप टिल एसएसबी तक रह सकते हैं, बट पहले फिफ्टीन डेज़ आपको चेकआउट करने पड़ेंगे कि आपको उसमें स्वाद आ रहा है कि नहीं, आपको चीज़ें समझ में आ रही हैं कि नहीं। अगर आपने ये वाला पैकेज चूज़ कर लिया टिल एसएसबी वाला और आपको चीज़ें समझ में ना आए तो फिर वो तो नुकसान है। और यहाँ पे हम सिर्फ इसलिए नहीं आते हैं कि आप लोगों से पैसे लेने हैं, आप लोगों को चीज़ें प्रोवाइड नहीं करनी, हम यहाँ पे इसलिए आते हैं कि आपको क्वांटिटी नहीं क्वालिटी प्रोवाइड कराई जाए। तो आप अपने हिसाब से चीज़ों को सोचिए, सोच के आगे अगर बढ़ना है तो बढ़ सकते हैं। मुझे आपके टाइम में जो नॉर्मल लोगों की होती हैं क्वारीज़ की सर आपका टाइम कितना रहेगा, कितना टाइम आप दोगे, देखो मेरे को कोई आपसे यूपीएससी क्लियर नहीं कराना है। आप पूरे दिन पढ़ो और मेरे साथ अगर आपके पास कॉल पे भी बात करें, आप किसी रिमोट एरिया में कॉल पे भी बात करने का आपके पास 20 से 40 मिनट का वक्त है तो आप क्लास कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है वहाँ पे, बट आपको ये वक्त देना पड़ेगा। अगर आप ये वक्त देते हैं तो आप क्लास कर सकते हैं, आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगी। और चार्जेस हम बहुत ज़्यादा नहीं लेते हैं, that is a minimal charge.
तो जब आप बात करेंगे आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी। बाद बाकी that is open market, you can find it anywhere any place. And जो क्वांटिटी और जो क्वालिटी मैं प्रोवाइड करूँगा वो भी आप चेकआउट खुद से भी कर सकते हैं assessment. So this is all about the ACC 128 के एसएसबी के लिए। अगर आप लोग कोई भी क्वेरी, कोई भी डाउट्स है तो आप पूछ सकते हैं यहाँ पे। So once again if you like this video please like subscribe my channel. Thanks for watching this video. जय हिंद।